Hello students, welcome to my YouTube channel Self Study Help. Students, आज मैं आपको class 8 Social Science की बुक से Geography में चैप्टर नंबर 5 पढ़ाऊंगा। चैप्टर नंबर 5 है Mineral and Power Resources. Students, इससे पहले मैंने Geography में 4 चैप्टर्स 1 2 3 4 4 चैप्टर्स को मैंने एक्सप्लेन कर दिया है। अगर वो 4 चैप्टर्स आपने नहीं देखे हैं तो अभी आपके मोबाइल के सबसे ऊपर टॉप स्क्रीन पे सबसे ऊपर आई बटन का लिंक आ रहा होगा, आप आई बटन के लिंक को प्रेस करें और जाकर के वो वीडियो आप देख लें। आपकी इस बुक में मैं जिस बुक से आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ उसका नाम है new Longman vistas, new Longman vistas, ठीक है। उस उसके मैं सारे चैप्टर्स एक्सप्लेन करने वाला हूँ, जाकर के आप देख लीजिए। तो स्टार्ट करते हैं आज का chapter Mineral and Power Resources. पहली हेडिंग जो आपकी बुक की है वो ये है Mineral Resources. तो आइए सबसे पहले जानते हैं मिनरल्स क्या होता है, ठीक है। मिनरल जो होते हैं ये नेचुरली ऑकरिंग सब्सटेंस होते हैं, ये होमोजीनियस होते हैं, ठीक है। ये नेचुरली ऑकरिंग सब्सटेंस होते हैं, नेचर में नेचुरली पाए जाते हैं, ठीक है। ये कॉम्बिनेशन में भी होते हैं, सिंगल में भी होते हैं। कुछ कुछ एलिमेंट होते हैं वो कॉम्बिनेशन में भी पाए जाते हैं, कुछ सिंगल भी मिलते हैं, ठीक है। ये क्या होते हैं कि कंस्टिट्यूएंट ऑफ रॉक्स होते हैं, जैसे मिट्टी के रूप में, चट्टानों के रूप में ये रहते हैं, ठीक है। और जितने भी आपके मिनरल्स होते हैं वो कई प्रकार के कंपोजिशन से, चट्टानों से, मिट्टी से मिलकर के बने होते हैं। कुछ जो होते हैं वो बहुत ही लार्ज क्वांटिटी में होते हैं, कुछ जो होते हैं वो छोटे क्वांटिटी में मिलते हैं, ठीक है। जिन रॉक्स में मिनरल्स मिलते हैं उन्हें उनका ओर बोला जाता है, ठीक है। जैसे एल्यूमिनियम कहाँ से मिलता है? बॉक्साइट से। तो बॉक्साइट क्या हो गया? एल्यूमिनियम का ओर हो गया, ठीक है। जैसे आयरन ओर भी होते हैं, ये मिक्स मिक्स स्टेट में होते हैं, ठीक है, कॉम्बिनेशन में होते हैं। जो गोल्ड पाया जाता है आपके अर्थ में माइनिंग करने पे, तो गोल्ड आपका मिट्टी जैसा होता है, ठीक है। उसमें बहुत सारे एलिमेंट होते हैं, उनको प्योरीफाई हम जब करते हैं तो उनसे हम गोल्ड को अलग कर लेते हैं। यही हाल आपका एल्यूमिनियम के साथ भी होता है, बॉक्साइट से एल्यूमिनियम में मिलता है। तो बॉक्साइट नाम के ओर में केवल एल्यूमिनियम ही नहीं होता है, बाकी और भी एलिमेंट्स हमारे होते हैं, ठीक है। अब आइए चलते हैं दूसरे हेडिंग पे। अगली आपकी हेडिंग है टाइप्स ऑफ मिनरल्स। मिनरल्स बहुत टाइप के होते हैं। अगर बात करें उनके कलर की, तो कलर के बेसिस पे भी बहुत से टाइप के मिनरल्स होते हैं। हार्डनेस, वो कितने हार्ड होते हैं उनके बेसिस पे भी उनके बहुत सारे टाइप्स होते हैं। उनका टेक्सचर कैसा है, ठीक है, उनकी शाइनिंग कैसी है, तो इन सब बेसिस पे बहुत से टाइप के, के हमारे मिनरल्स होते हैं। लेकिन अगर फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टी के बेसिस पे बात किया जाए तो फिजिकल प्रॉपर्टीज़ उनकी कैसी होती है और केमिकल प्रॉपर्टीज़ उनकी कैसी होती है, तो इस बेसिस पे हम मिनरल्स को टू कैटेगरीज में डिफाइन कर सकते हैं, ऑर्गेनिक और Inorganic.
ऑर्गेनिक मिनरल्स और Inorganic मिनरल्स। जहाँ तक बात करते हैं ऑर्गेनिक मिनरल्स की, तो ऑर्गेनिक मिनरल्स में आपका कोल आ जाएगा, पेट्रोलियम आ जाएगा, ठीक है। तो इनको फ्यूल भी कहते हैं, इनको फ्यूल मिनरल भी कहते हैं, इनको ऑर्गेनिक मिनरल भी कहते हैं। कोल और पेट्रोलियम आपका ऑर्गेनिक मिनरल्स के एग्जाम्पल हो जाएंगे। दूसरा आपका है Inorganic मिनरल्स। तो इन Inorganic मिनरल्स को भी टू कैटेगरीज में हम डिवाइड कर सकते हैं, मेटेलिक मिनरल्स और non metallic minerals. Metallic minerals क्या होते हैं? मेटेलिक मिनरल्स वो होते हैं जिनमें मेटल की क्वालिटीज़ होती है, जिनमें मेटल होते हैं, जैसे आयरन हो गया, कॉपर हो गया, एल्यूमिनियम हो गया, गोल्ड हो गया, सिल्वर हो गया। ये जो आपके एलिमेंट हैं वो मेटेलिक मिनरल्स इनको हम कहेंगे, ठीक है। और फिर उसके बाद से होते हैं नॉन मेटेलिक। तो नॉन मेटेलिक जो होते हैं उन उनमें मेटल नहीं पाए जाते, या उन मिनरल्स में, उन एलिमेंट्स में मिन मेटल की कोई क्वालिटी नहीं पाई जाती। और जो मेटेलिक मिनरल्स होते हैं उनमें मेटल की क्वालिटी पाई जाती है। जो आपके मेटेलिक मिनरल्स होते हैं वो इग्नियस और मेटामॉर्फिक रॉक में पाए जाते हैं। इग्नियस रॉक और मेटामॉर्फिक रॉक जो होती है उन रॉक्स का जब माइनिंग करते हैं, ठीक है, तो उसमें यह पाया जाता है। मेटलिक मिनरल जो होते हैं वो हार्ड होते हैं, लस्टर होते हैं और हीट और इलेक्ट्रिसिटी के गुड कंडक्टर होते हैं, यानी इलेक्ट्रिसिटी इसमें आसानी से प्रवाहित की जा सकती है, ठीक है। और मेटल को भी हम आगे चल करके टू कैटेगरीज में डिवाइड कर सकते हैं, फेरस मेटल और non ferrous metal. Ferrous metal कहने का मतलब कि जिसमें फेरस यानी लोहा, आयरन, आयरन की क्वालिटी पाई जाती है, उन मिनरल्स को हम फेरस मिनरल्स कहते हैं। जैसे आयरन हो गया, मैंगनीज हो गया, क्रोमाइट हो गया, और भी बहुत से एग्जाम्पल लिए जा सकते हैं, ठीक है। आयरन हो गया आपका, क्रोमाइट हो गया, ठीक है। तो ये जो आपके होते हैं ये इनको फेरस मेटल्स कहते हैं क्योंकि उनमें आयरन की क्वालिटीज़ पाई जाती हैं, ठीक है। उसके बाद से इसी दूसरी जो इसकी कैटेगरी बनती है, ये हम मेटेलिक मिनरल्स की कैटेगरी की बात कर रहे हैं, फेरस और non non ferrous. Non ferrous वो होते हैं जिनमें आयरन की क्वालिटीज़ नहीं पाई जाती हैं या जिनमें आयरन नहीं होता है, ठीक है। जैसे कॉपर हो गया, गोल्ड हो गया, कॉपर हो गया, सिल्वर हो गया, गोल्ड हो गया। ये जो आपके मेटल होते हैं इनमें आयरन की क्वालिटी नहीं पाई जाती है, इनमें आयरन नहीं पाया जाता है। तो जिसमें आयरन नहीं पाया जाता है उनको हम नॉन फेरस कहते हैं। जिसमें आयरन मिलता है या आयरन की क्वालिटी मिलती है उन्हें हम फेरस मिनरल्स या मेटल्स कहते हैं। फेरस मेटल और नॉन फेरस मेटल ये किसके कैटेगरीज हो गए हैं? तो मेटलिक मिनरल्स के कैटेगरीज हो गए, ठीक है।
और जो पहले कैटेगरी में थे मेटलिक और नॉन मेटलिक, तो मेटलिक मिनरल्स में मैंने आपको दो कैटेगरीज बता दिया, फेरस और नॉन फेरस। अब आइए नॉन मेटलिक के बारे में जानते हैं जानते हैं। नॉन मेटेलिक मिनरल जो होते हैं इनमें मेटल्स की कोई क्वालिटी नहीं पाई जाती। मेटेलिक मिनरल्स में तो मेटल की क्वालिटी पाई जाती है, उनमें मेटल पाए जाते हैं, जबकि नॉन, इसलिए तो इसका नाम नॉन मेटेलिक है। नॉन मेटेलिक मिनरल्स में मेटेलिक मिनरल्स की या इसमें कोई क्वालिटी नहीं पाई जाती, या इनमें या इसमें मेटल पाए ही नहीं जाते। तो इसकी एग्जांपल क्या हो गया, लाइमस्टोन हो गया, सल्फर हो गया, पोटाश हो गया, नाइट्रेट हो गया, माइका हो गया, जिप्सम हो गया, ठीक है। ये सब इसके एग्जाम्पल होते हैं। दूसरी इंपॉर्टेंट बात जो अक्सर एग्ज़ाम में पूछा जाता है कि नॉन मेटलिक मिनरल्स कहाँ से मिलते हैं, यानी किस प्रकार के स्टोन से मिलते हैं, तो ये सेडिमेंट्री रॉक से मिलते हैं। और आपको याद होगा कि मेट, जो मेटेलिक मिनरल्स होते हैं वो किस रॉक से मिलते थे, तो इग्नियस या मेटामॉर्फिक रॉक से मिलते हैं, ठीक है। और हम जो नॉन मेटलिक जो मिनरल्स हमारे होते हैं जैसे gypsum, sulphur, potash, nitrate, mica, ये आपके सेडिमेंट्री रॉक से मिलते हैं, ठीक है। ये जो आपके होते हैं ये सॉफ्ट होते हैं और लस्ट्रस नहीं होते, ठीक है। और इलेक्ट्रिसिटी और हीट के गुड कंडक्टर ये नहीं होते, ये बहुत ही बैड कंडक्टर होते हैं इलेक्ट्रिसिटी और हीट के। जबकि मेटालिक मेटलिक मिनरल्स के बारे में आपने क्या पढ़ा था, ये हीट और इलेक्ट्रिसिटी के बहुत ही गुड कंडक्टर होते हैं। अब आइए अगले हेडिंग पे चलते हैं। अब अगली हेडिंग आपकी है माइनिंग, ठीक है। माइनिंग क्या है, तो माइनिंग माइनिंग एक प्रकार का प्रोसेस है जिस प्रोसेस को करने से हमें मिनरल्स मिलते हैं, ठीक है। मिनरल्स का जब एक्सट्रैक्शन किया जाता है, मिनरल्स को जब निकाला जाता है, तो उसी प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, माइनिंग कहते हैं, ठीक है। तो ये होता कैसे है, हम अर्थ को, ज़मीन को क्या करते हैं, खनते हैं, बहुत अंदर तक गहराई तक उसको खनते हैं, खोदते हैं और मिट्टी निकालते रहते हैं। खनते खनते हमें जब सबसे हम नीचे जाते हैं एक लेवल पे, तो हमें ये मिलते हैं। ये जो माइनिंग, इसको इसी को माइनिंग कहते हैं, ठीक है, खनना। तो ये जो माइनिंग का मेथड होता है वो डिपेंड करता है कि कितने डेप्थ में हम क्या हमको मिलेगा। सबसे पहले साइंटिफिक मेथड के द्वारा पता लगाया जाता है कि पर्टिकुलर ज़मीन के नीचे कौन सा मिनरल पाया जाता है, ठीक है। और जब इसका पता लगा लिया जाता है, जब इसका रिसर्च कर लिया जाता है, तब जो है कि वहाँ खुदाई का काम या खनने का काम शुरू किया जाता है, ठीक है। एक मेथड आपका होता है quarrying. This method is practised when the minerals are located very close to the surface. Quarrying mining हम कब करते हैं, जब मिनरल जो है कि अर्थ से बहुत नीचे नहीं रहता है, ऊपर ही रहता है।
Open pit mining. Open pit mining क्या होती है? जब मिनरल्स अर्थ में बहुत नीचे दबा होता है, ठीक है, बहुत अंडर होता है, बहुत डीप होता है, तो जो हम जिस प्रकार की माइनिंग करते हैं उसे हम ओपन पिट माइनिंग कहते हैं, ठीक है। तो दो टाइप की माइनिंग होती है, और भी टाइप की होती है, quarrying mining, open pit mining, और जो थर्ड आपकी होती है वो शाफ्ट माइनिंग होती है, S H F T. Shaft mining क्या होता है कि जब मिनरल बहुत डीप, बहुत ही ज़्यादा डीप होते हैं अर्थ में, ज़मीन के बहुत नीचे होते हैं, बहुत डीप होते हैं, तो शाफ्ट माइनिंग का यूज़ हम करते हैं, ठीक है। उसके बाद से अगली जो है ड्रिलिंग कहते हैं उसको, जो नेक्स्ट आपकी मेथड है माइनिंग का उसको कहते हैं ड्रिलिंग। ड्रिलिंग क्या होती है? ये मेथड उस समय यूज़ किया जाता है जब ऑयल निकालना हो, ठीक है, पेट्रोलियम निकालना हो, ऑयल निकालना हो तो ड्रिल करना पड़ता है, तब हम उसको shaft mining, open pit mining या क्वेरिंग से हम ऑयल नहीं निकाल पाते हैं, उसके लिए हमको ड्रिल करना पड़ता है, ठीक है। तो ऑयल या पेट्रोलियम निकालने के लिए जिस माइनिंग टेक्निक का हम यूज़ करते हैं उसे हम कहते हैं ड्रिलिंग, ठीक है। ऐसे ही एक एक पॉइंट को, एक एक चीज़ को हम डिटेल में और आराम से समझते चलते हैं। मैं प्रयास करूंगा कि आपको डिटेल में समझाऊं, एक एक चीज़ को अच्छे से समझाऊं मैं। अगर फिर भी आपको कोई क्वेश्चन है या कोई क्वेरी आपकी है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, और क्वेश्चन लिखते समय आप अपने प्लेस का नाम भी लिखें कि कहाँ से आप मुझे सुन रहे हैं, कहाँ से आप मुझे देख रहे हैं, उस जगह का नाम भी आप लिखना ना भूलें। और साथ ही साथ वीडियो को लाइक कर दें और अपने फ्रेंड्स में, अपने सर्किल में इस वीडियो को शेयर ज़रूर करें ताकि और भी स्टूडेंट्स इसका लाभ, इसका एडवांटेज ले सकें। आइए आगे बढ़ते हैं और जानते हैं कुछ और बातें। अगली हेडिंग आपकी है डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ Mineral Resources। अब इस हेडिंग में हम लोग क्या पढ़ेंगे कि इंडिया में कितने कितने टाइप का मिनरल्स पाया जाता है और किन किन स्टेट में कहाँ कहाँ मिनरल्स पाया जाता है। ऐसा तो होगा नहीं कि गोल्ड इंडिया के हर डिस्ट्रिक्ट में पाया जाता हो या डायमंड या कॉपर इंडिया के हर डिस्ट्रिक्ट में पाया जाता हो। अलग अलग स्टेट में अलग अलग जगह अलग अलग मिनरल पाए जाते हैं, क्योंकि अलग अलग जगह चट्टानें भी यानी रॉक्स भी अलग टाइप की हैं। तो जहाँ इग्नियस रॉक होंगी वहाँ मेटलिक मिनरल पाया जा पाया जाता होगा, और जहाँ सेडिमेंट्री रॉक्स होंगी वहाँ पे नॉन मेटलिक मिनरल्स पाए जाएंगे। आइए देखते हैं, सबसे पहले हम आयरन का लेते हैं, ठीक है। आयरन जो आपका होता है यह पूरे वर्ल्ड की बात करें तो रशिया में, यूक्रेन में, यूएसए में, कनाडा में, फ्रांस में, स्वीडन में, ब्राज़ील में, चाइना में। और अगर इंडिया की बात करें तो इंडिया में झारखंड में, उड़ीसा में, छत्तीसगढ़ में, मध्य प्रदेश में, कर्नाटका में, महाराष्ट्र में, गोवा में, इन जगहों पर पाया जाता है। झारखंड में, उड़ीसा में, छत्तीसगढ़ में, मध्य प्रदेश में, कर्नाटका में, महाराष्ट्र में, गोवा में, यानी यूपी में आपका आयरन नहीं पाया जाता, ठीक है। और आयरन का यूज़ बहुत सारा होता है, स्टील बनाने में, बहुत सारी मैन्युफैक्चरिंग करने में, मैग्नेटाइट, हेमेटाइट, लिमोनाइट, बहुत सारी चीज़ें बनाने में इसका यूज़ होता है। उसके बाद से आपका मैंगनीज़, मैंगनीज़ का यूज़ क्या होता है? तो स्टील बनाने में होता है, एलॉय बनाने में होता है, ब्लीचिंग पाउडर बनाने में होता है, पेंट बनाने में होता है, बैटरी बनाने में होता है। और मैंगनीज़ इंडिया में कहाँ कहाँ पाया जाता है? उड़ीसा में पाया जाता है, मध्य प्रदेश में पाया जाता है, झारखंड में पाया जाता है, कर्नाटका में पाया जाता है और महाराष्ट्र में पाया जाता है। ठीक है, लगभग इन लगभग इन्हीं स्टेट में आपने देखा था कि आयरन भी पाया जाता है, यानी झारखंड, उड़ीसा, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, कर्नाटका, महाराष्ट्र। इसका मतलब ये हुआ कि Mineral के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम देखें तो ये स्टेट काफ़ी धनी है। ठीक है, इन स्टेट्स में मिनरल्स काफ़ी अच्छी संख्या में, काफ़ी अच्छे अमाउंट में पाए जा रहे हैं। अब हम बात करते हैं कॉपर की। कॉपर आपका इलेक्ट्रिकल इंडस्ट्रीज़ के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट बनाने में, वायर बनाने में, इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस बनाने में, ठीक है, ये बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होता है। ये कहाँ कहाँ पाया जाता है? मध्य प्रदेश में, राजस्थान में, झारखंड में, कर्नाटका में, छत्तीसगढ़ में। एक बार फिर लगभग उन्हीं स्टेट का नाम सामने आया जिनका नाम आयरन और मैंगनीज में आ रहा था। मध्य प्रदेश, राजस्थान, झारखंड, कर्नाटका, छत्तीसगढ़। उसके बाद से आपका है बॉक्साइट। बॉक्साइट आपका क्या है? ये ये ओर है और बॉक्साइट से हमें क्या मिलता है? एल्यूमिनियम मिलता है। तो एल्यूमिनियम एरोप्लेन बनाने में, घर के सामान बनाने में, बर्तन बनाने में, इलेक्ट्रिक केबल बनाने में, बहुत सी चीज़ों में हम बॉक्साइट का यूज़ करते हैं। अब ये इंडिया में मिलता कहाँ है ये भी जान लीजिए। उड़ीसा में, झारखंड में, छत्तीसगढ़ में, गुजरात में, महाराष्ट्र में मिलता है। बात करते हैं गोल्ड की। गोल्ड अपने आप बहुत ज़्यादा पाया नहीं जाता और गोल्ड का यूज़ तो बहुत होता है, ज्वेलरी बनाने में होता है, ठीक है, और medium of exchange of money होता है। जैसे फॉरेन से हम जब कोई सामान एक्सचेंज करते हैं, ठीक है, तो उसका प्राइस गोल्ड में ही निर्धारित किया जाता है। और गोल्ड आपके इंडिया में, कर्नाटका में, आंध्र प्रदेश में, यही दो स्टेट में पाया जाता है। आप देख रहे थे कि आयरन मैंगनीज तो फाइव सिक्स स्टेट में पाया जाता था, लेकिन गोल्ड हमारे यहाँ बहुत कम पाया जाता है, कर्नाटका और आंध्रा में ही पाया जाता है। अब बात करते हैं डायमंड की। डायमंड भी हमारे कंट्री में बहुत कम पाया जाता है। तो ग्लास को कट करने में और ज्वेलरी बनाने में डायमंड का बहुत ही ज़्यादा यूज़ होता है। और हमारे यहाँ डायमंड आपका मध्य प्रदेश और आंध्र प्रदेश में ही, केवल दो स्टेट में, मध्य प्रदेश और आंध्र प्रदेश में ही पाया जाता है। हम बात करते हैं माइका की। माइका का यूज़ कहाँ होता है? तो इलेक्ट्रिक और इलेक्ट्रॉनिक इंडस्ट्री में, मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री में भी होता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट माइका होता है। माइका आपका बिहार में, झारखंड में, आंध्र प्रदेश में और राजस्थान में पाया जाता है। उसके बाद से आप बात करते हैं लाइमस्टोन की।
लाइमस्टोन जिसे हम चूना पत्थर भी कहते हैं, तो ये भी बहुत ही आपका इम्पोर्टेंट होता है क्योंकि इससे हम सीमेंट बनाते हैं और भी फर्नेस में या एटॉमिक चीज़ों में इनका यूज़ होता है। और ये कहाँ कहाँ पाया जाता है? तो ये ये आपका बिहार में, झारखंड में, उड़ीसा में, मध्य प्रदेश में, छत्तीसगढ़ में, राजस्थान में और गुजरात में पाया जाता है। सीमेंट इंडस्ट्री के लिए जो रॉ मटेरियल हमको मिलता है ना, वो लाइमस्टोन से ही मिलता है। सीमेंट इंडस्ट्री के लिए ये क्या किस रूप में जाना जाता है? तो रॉ मटेरियल के रूप में जाना जाता है। अगर लाइमस्टोन नहीं रहेगा तो हम सीमेंट नहीं बना पाएंगे, ठीक है। अगली हेडिंग आपकी है कन्वर्जेशन ऑफ मिनरल्स। अब इन मिनरल्स की हम रक्षा कैसे करेंगे, इनको हम प्रोटेक्ट कैसे करेंगे? तो कन्वर्जेशन ऑफ मिनरल्स। अब सवाल ये होता है कि हम ऐसा क्या कर रहे हैं कि मिनरल्स को हमको प्रोटेक्ट करने की ज़रूरत पड़ रही है, कंजर्व करने की ज़रूरत पड़ रही है, तो हम इनको बहुत एक्सट्रैक्ट करके निकाल रहे हैं, इनका हम अंधाधुंध प्रयोग कर रहे हैं, ठीक है। बहुत ज़्यादा खन खन के हम इसको निकालते चले जा रहे हैं, लेकिन ये सब चीज़ें हमारे यहाँ लिमिटेड अमाउंट में हैं, ठीक है। जब ये ख़त्म हो जाएंगे तो फिर ये दोबारा हमको नहीं मिलने वाले, तो इस लिहाज से इनका यूज़ बहुत ही हमको केयरफुली करने की ज़रूरत है, ठीक है। तो इनको हम प्रोटेक्ट कैसे करेंगे? इनको हम ऐसे यूज़ करेंगे, कम यूज़ करेंगे कि ये बहुत ज़्यादा टाइम तक हमारे भंडार में बने रहें और हम इसका यूज़ कर पाएँ, ठीक है। तो इनको प्रिजर्व करने के लिए, इनको कंजर्व करने के लिए, इनको लंबे समय तक चलाने के लिए हम जिन तरीक़ों का यूज़ करेंगे उसी को कहेंगे कन्वर्जेशन ऑफ मिनरल्स। तो सबसे पहले आपकी आती है रिसाइकलिंग। रिसाइकलिंग का मतलब क्या होता है कि जैसे आयरन हुआ, गोल्ड हुआ, सिल्वर हुआ, एल्युमिनियम हुआ, ये इनको हम बार बार के अगर हम डिस्कार्ड कर दिए, अगर ख़राब हो गए, फिर इनको हम गला करके पिघला करके इनसे हम नई चीज़ें बना सकते हैं, ठीक है। जैसे मान लीजिए एल्युमिनियम का बर्तन है, वो ख़राब हो गया, फिर उसे गला करके और दूसरा बर्तन उसे बनाया जा सकता है। यही काम आयरन, गोल्ड, सिल्वर और एल्युमिनियम के साथ भी किया जा सकता है, यानी उनको रिसाइकलिंग करना। दूसरा क्या तरीका है? अवॉइडिंग वेस्टेज। हमको इनको वेस्ट नहीं करना है, जितनी ज़रूरत में हमको हो उतना ही इनका माइनिंग किया जाए, <clears throat> जितनी ज़रूरत में उतनी ही इनको पिघलाया जाए, मेल्ट किया जाए, इनको स्मेल्ट किया जाए, ठीक है, और इनको वेस्ट ना किया जाए। उसके बाद से थर्ड आपका है सब्सटीट्यूट्स। इनके अल्टरनेटिव्स ढूंढे जाएं। अगर आयरन की क्वालिटी वाला कोई अदर हमको Mineral मिल जाता है जो कि सस्ता और इजी हो, तो उसका यूज़ किया जाए, ठीक है। आयरन की जगह हम बायो बायोडिग्रेडेबल प्लास्टिक का यूज़ कर सकते हैं, वुड का कर सकते हैं, ठीक है। यानी इनके विकल्प यानी ऑप्शन पे हम विचार करेंगे।
ठीक है, उत, वो अगर वही काम हमको कोई दूसरा Mineral दे देता है तो उससे हम लेंगे। क्योंकि ये मेन Minerals हैं तो उनका यूज़ कम होना चाहिए। कम यूज़ होंगे तो ज़्यादा दिन चलेंगे, ज़्यादा यूज़ होंगे तो आने वाले सालों में ये हमारे रिसोर्सेस ख़त्म हो सकते हैं। ठीक है, फिर हमको क्या करना पड़ेगा, तो अदर कंट्रीज से हमको इसको ख़रीदना पड़ेगा, तो वो हमारे लिए बहुत कॉस्टली पड़ेगा। ठीक है, अगला आपका हेडिंग है Power resources. Power resources तो इसके नेम से ही क्लियर है, ऐसे रिसोर्सेस, ऐसे Minerals जिनसे हम पावर जनरेट कर सकते हैं या एनर्जी जनरेट कर सकें, तो उसे हम कहेंगे Power resources. ठीक है, अगर उनसे एनर्जी जनरेट हो सकती है तो उनको हम Power resources मान सकते हैं। जैसे पेट्रोलियम हो गया, नेचुरल गैस हो गया, वाटर हो गया, न्यूक्लियर फ्यूल हो गया, इन सबसे हम क्या कर सकते हैं, तो पावर जनरेट कर सकते हैं, एनर्जी जनरेट कर सकते हैं। पेट्रोलियम से भी हमको एनर्जी मिलती है, नेचुरल गैस से भी हम एनर्जी ले सकते हैं, वाटर से भी हम एनर्जी में कन्वर्ट उसको कर सकते हैं। हमें एनर्जी की की ज़रूरत लगभग हर एरिया में पड़ती है। ठीक है, बिजली चाहिए तो भी एनर्जी से आएगी, हीटिंग चाहिए, कूलिंग चाहिए, कुकिंग चाहिए, गाड़ी मोटर को चलाना है, रेल को चलाना है, हवाई जहाज़ को चलाना है। ठीक है, एग्रीकल्चर वर्क करने हैं, फैक्ट्रियाँ चलानी है, मशीनरी चलानी है, तो इन सब के लिए किसी न किसी रूप में हमको एनर्जी की ज़रूरत पड़ती है। तो Power resources को हम दो टाइप में डिवाइड कर सकते हैं। ठीक है, एक को हम कहेंगे कन्वेंशनल सोर्स ऑफ एनर्जी, दूसरे को हम कहेंगे non conventional source of energy. अब कन्वेंशनल सोर्स का मतलब क्या होता है कि ट्रेडिशनल सोर्स, पुराने सोर्स। ठीक है, जैसे कोल से एनर्जी लेना, पेट्रोलियम से एनर्जी लेना, नेचुरल गैस से लेना, वाटर से लेना, लकड़ी जला करके एनर्जी लेना, ठीक है, गाय के गोबर से एनर्जी लेना, तो ये सब आपके कह, कह, कहे जाते हैं ट्रेडिशनल, यानी कि पुराने सोर्सेस कहे जाते हैं। ठीक है, ये आपके पॉल्यूशन भी करते हैं और ये एग्जॉस्टिबल भी होते हैं। <clears throat> पेट्रोल हुआ, डीजल हुआ, ठीक है, ये आपके ख़त्म भी हो सकते हैं। ये जब ख़त्म हो जाएंगे तो फिर से हमको ये वापस नहीं मिलेंगे, इसलिए इनको हम एग्जॉस्टिबल सोर्सेज भी कहते हैं। जो नॉन कन्वेंशनल सोर्सेज होते हैं वो आपके, उनको हम क्या कहते हैं कि ट्रेडिशनल वो नहीं होते हैं। जैसे न्यूक्लियर फ्यूल्स, यानी एटम से हम न्यूक्लियर से हम एनर्जी बनाएं, एटम से हम एनर्जी बनाएं, ठीक है, सोलर से हम एनर्जी लें, सन से एनर्जी लें, सन से हम एनर्जी लें, सोलर एनर्जी से हम सोलर एनर्जी कहते हैं, विंड से हम एनर्जी जनरेट करें, जियोथर्मल से हम एनर्जी जनरेट करें, टाइड से हम एनर्जी जनरेट करें, बायोगैस से हम एनर्जी जनरेट करें, तो ये सब चीज़ें आपके नॉन कन्वेंशनल सोर्सेज में आती हैं। अब आइए अगला हेडिंग ले लेते हैं, कन्वेंशनल सोर्स ऑफ एनर्जी, और उसके बाद से नॉन कन्वेंशनल के बारे में भी हम लोग चर्चा करेंगे।
कन्वेंशनल सोर्स ऑफ पावर में सबसे पहले हम बात करते हैं कोल की। कोल जो आपका होता है वो उसे फॉसिल फ्यूल कहते हैं और ये अर्थ के नीचे सेडिमेंट्री रॉक्स में पाया जाता है लेयर के रूप में। प्लांट के डिकम्पोज होने से यह बनता है और ये एक दिन में नहीं बनता है, मिलियन बिलियन ईयर्स लगते हैं इसको बनने में, लाखों करोड़ों साल लगते हैं बनने में, ठीक है। सेडिमेंट्री रॉक्स के में ये लेयर के रूप में पाया जाता है, प्लांट के सड़ने गलने से यह बनता है, मिलियन ईयर इसको लगते हैं बनने में, ठीक है। धरती के अंदर, अर्थ के अंदर जो प्रेशर होता है, जो हीट होता है, उससे ये कोल में ट्रांसफॉर्म हो जाते हैं, ठीक है। सबसे अच्छी क्वालिटी का जो कोयला होता है, कोल होता है, उसको एंथ्रासाइट कहते हैं, इसमें 90% कार्बन होता है। उससे कम क्वालिटी का बिटुमिनस होता है और सबसे कम कम क्वालिटी का आपका पीट कोयला होता है, ठीक है। <clears throat> कोल से हम क्या करते हैं, थर्मल इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करते हैं और ये केमिकल इंडस्ट्री में, डोमेस्टिक यूज़ में, बहुत मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री में, बहुत सारी इंडस्ट्री में हम कोल का यूज़ करते हैं एनर्जी के रूप में, ठीक है। इंडस्ट्रियों में हम एनर्जी, जब हीट एनर्जी हमको चाहिए होता है तो हम कोल का यूज़ करते हैं। कोल का हम डोमेस्टिक यूज़ भी करते हैं और इंडस्ट्रियल यूज़ भी हम करते हैं। उसके बाद से आता है आपका पेट्रोलियम। पेट्रोलियम भी आपका क्या होता है तो अर्थ के नीचे ही पाया जाता है, वो भी आपके सेडिमेंट्री रॉक्स में ही पाए जाते हैं और उनको वो भी प्लांट के पेड़ पौधों के सड़े सड़ने गलने से बनते हैं, लेकिन ये भी मिलियन बिलियन ईयर्स में बनते हैं, ठीक है। ये भी, इनको भी मिलियन बिलियन ईयर्स लगता है, लाखों करोड़ों साल लगते हैं बनने में। तो ये भी आपका एग्जॉस्टेबल रिसोर्स है, एक बार ख़त्म हो जाएगा तो लाखों करोड़ों सालों बाद ही मिलेगा। <clears throat> इससे भी हम क्या करते हैं कि थर्मल इलेक्ट्रिसिटी लेते हैं और इसका यूज़ हम ट्रांसपोर्ट फ्यूल में भी करते हैं, इससे हम गाड़ी मोटर भी चलाते हैं। कोयले का यूज़ करके पहले ट्रेन चलाई जाती थी, ट्रेन भी चलाई जाती थी, ठीक है। तो इसे हम ट्रांसपोर्ट में भी फ्यूल के रूप में यूज़ करते हैं, हीट के रूप में यूज़ करते हैं, लाइटिंग के रूप में यूज़ करते हैं, लुब्रिकेंट बनाते हैं, मोबिल वगैरह भी इसे हम बनाते हैं, ठीक है। तो ये बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है। तो आजकल इसका यूज़ बहुत ज़्यादा हो रहा है इंडिया में, पेट्रोलियम का, पेट्रोल डीजल का। और इंडिया में पेट्रोल डीजल बहुत कम पैदा होता है, इसको हम बाहर से हमको मंगाना पड़ता है। तो हमारे कंट्री का बहुत सारा पैसा इनको मंगवाने में इन पे खर्च हो जाता है। तो हमें इसका सब्सटीट्यूट, इसके ऑप्शन ढूँढने पड़ेंगे, ठीक है, क्योंकि ये भी आपका एग्जॉस्टेबल है, ये भी जब ख़त्म हो जाएगा तो मिलेगा नहीं। फिर आता है आपका नेचुरल गैस। नेचुरल गैस क्या होता है कि ये हाइड्रोकार्बन का मिक्सचर होता है।
इसमें मेन रूप से मीथेन होती है, ठीक है, और ये पेट्रोलियम के साथ में ही पाई जाती है, सेडिमेंट्री रॉक्स में ही पाई जाती है, उसी के साथ ही ये पाई जाती है, उसी के साथ ये भी पाई जाती है। लेकिन पेट्रोलियम गैस, नेचुरल गैस का हम जब यूज़ करते हैं तो ये पोल्यूशन नहीं फैलाती है। इससे सीएनजी गैस बनाई जाती है, जिसे जिसको कि गाड़ी मोटर चलाने के लिए यूज़ किया जाता है। तो पेट्रोल पे अगर हम कार चलाएंगे तो उससे हमको पोल्यूशन होगा, लेकिन हम अगर सीएनजी से या चलाएंगे, ठीक है, यानी पेट्रोलियम गैस से चलाएंगे हम, तो वो आपका पोल्यूशन नहीं पैदा करता है। उसी से हम एलपीजी गैस बनाते हैं, जिसको हम अपने घरों में गैस सिलेंडर के रूप में खाना पकाने में यूज़ करते हैं, ठीक है। उसके बाद से आपका आता है वाटर पावर। वाटर से हम क्या कर सकते हैं, तो हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी यानी बिजली पैदा हम करते हैं। डैम बना करके, पानी को रोक करके, बहुत ऊंचाई से पानी गिरा करके, टरबाइन लगा करके हम क्या करते हैं, तो हम इससे इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करते हैं, ठीक है। अब आपका आता है non conventional source of power, अब उसको देख लेते हैं। उसके बाद आपका आता है non conventional sources of power. इसमें जो सबसे पहला आता है उसको कहते हैं आपको विंड पावर, ठीक है। बहुत बड़े बड़े पंखियाँ हम लगा देते हैं, ठीक है, और लगा करके वो पंखियाँ ऐसे ऐसे चलती रहती हैं। केरला में ज़्यादा यूज़ होता है, ऐसे ऐसे चलती रहती हैं पंखियाँ जी, और विंड बहती रहती है, विंड उन पंखियों को, मिल्स को, विंड मिल जिसे हम कहते हैं, उसको चलाती रहती है और उससे हम एनर्जी जनरेट कर सकते हैं। इससे बिजली बनाई जाती है, इसे हम इलेक्ट्रिसिटी जनरेट कर सकते हैं। ये आपके हिली एरिया में, पहाड़ी एरिया में जहाँ हवा लगातार बहती रहती है, जैसे गुजरात में, तमिलनाडु में, ठीक है, केरला में, इन सब जगहों पर यूज़ किया जाता है। उसके बाद से आपका है Geothermal energy. Geothermal power क्या कहते हैं, अर्थ के अंदर का जो हीट होता है, ठीक है, जब ग्राउंड वाटर, जब आपने देखा होगा जब ठंडी के दिनों में पानी निकलता है आपके अंदर से, कल से या नल, नलका से, नल से जब पानी निकालते हैं आप, तो वो गर्म रहता है, ठीक है। तो उसी अर्थ के अंदर के एनर्जी का यूज़ करके, ये हीट का यूज़ करके, ठीक है, हम इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करते हैं, इसे बिजली हम पैदा कर सकते हैं। Tidal power, जब ओशियन में, ठीक है, ओशियन में क्या होता है कि लहरें जब ऊंची उठती हैं, जब लहरें नीचे जाती हैं, उसको टाइड कहते हैं। हाई टाइड लो टाइड होता है। तो उसी हाई टाइड लो टाइड से, ठीक है, हम इलेक्ट्रिसिटी जनरेट कर सकते हैं, बिजली पैदा कर सकते हैं, तो उसको हम Tidal Energy के रूप में जानते हैं। उसके बाद से आपका बायोगैस है। जो भी ऑर्गेनिक वेस्ट आपके होते हैं, domestic waste, animal waste, human waste जो होते हैं, ठीक है, उनको हम सड़ा गला करके और उससे बायोगैस हम बनाते हैं। तो बायोगैस या गोबर गैस का भी हम यूज़ क्या कर सकते हैं, करते हैं, ठीक है, और ये सेफ़ होती है, इससे पोल्यूशन वगैरह आपके नहीं होते हैं। नॉन कन्वेंशनल जो भी होते हैं, विंड पावर हो, जियो थर्मल हो, टाइडल हो, उससे पोल्यूशन आपका बिल्कुल होता ही नहीं है। तो इनके फ़ायदे क्या क्या होते हैं? ये आपका पोल्यूशन रिड्यूस करता है, ये पोल्यूशन फ्री आपका सोर्स ऑफ एनर्जी है, ठीक है। Renewable and non renewable conventional को कम करता है, और जो रीयूजेबल हैं, ठीक है, जो इनएग्जॉस्टिबल हैं, उनकी तरफ हमें धकेलता है, और इलेक्ट्रिसिटी भी ये सेव करता है, ठीक है। तो ये इसको हो गए बहुत सारे फ़ायदे इसके होते हैं। हम जब नॉन कन्वेंशनल का यूज़ करेंगे और कन्वेंशनल पे हम जब डिपेंड नहीं रहेंगे तो हमारा इन्वायरमेंट भी सेफ रहेगा, पोल्यूशन भी कम रहेगा, ठीक है, और बाकी बाकी सारी चीज़ें अच्छी रहेंगी। उम्मीद करता हूँ कि ये चैप्टर आपको अच्छे से समझ में आया होगा। अभी भी अगर आपको कोई पॉइंट नहीं समझ में आया या कुछ पूछना है तो कमेंट आप ज़रूर करें, कमेंट करके पूछें। कमेंट जब करें आप तो अपने सिटी का नाम भी लिख करके भेजें ताकि मैं देख सकूं कि आप मुझे कहाँ कहाँ से देख रहे हैं, कहाँ कहाँ से सुन रहे हैं, ठीक है। वीडियो पसंद आया तो लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, सब्सक्राइब बटन दबा दें। सब्सक्राइब बटन दबाने के बाद से बेल आइकन पर क्लिक कर दें और ऑल पे सेलेक्ट कर लें ताकि आपको नोटिफिकेशन हमेशा मिलता रहे। मिलते हैं आपसे चैप्टर नंबर सिक्स के एक्सप्लेनेशन में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।